स्वागत है आपका मेरे चैन्ग कॉमर्स दूजी पर और जो हमारा चैप्टर चल रहा था एड्मिशन अफ पार्टनर बीके गोल सॉलुशन्स उसमें हमने लाज्ट वीडियो में कोर्ष नमा एक्टी वन तक कर लिये थे और आज हमारी लाज्ट वीडियो होने वाली है बेसिकली मैं अपसे कहना चाहूं कि जैसे कि आपको मालूम है कि पार्टनर के पर चैन्गे स्वाइन और और चैंचप में पहले करवा हूं आपके साथ उसके वाद बताऊंगा आपको क्या करना है देखो हमें इसमें रिवेलिशन अकाउंट से मतलब है रिवेलिशन अमलाते है पेले दो एजिस्मेट आपके लिए ज्यादा माइने नहीं थीसरा देखो investment की value होगई 10,000 रो एक्से ने ले लिया, investment की value थे 8,000 और होगई 10,000 बढ़ गया revelation में कहाएगा फाइडा हुआ buy में investment 2000 से typewriter depreciate हुआ है और fixed asset depreciate हुए और दौनों debit side में जाएगे two typewriter 20% 5000 का 20% 1002 में debit side में और fixed assets का 10% 13,700 debit side एक customer ता जिसका हमने पहले bad debt लिख लिए था अब वो 1000 रुपे जिने के लिए राज यानि का मैं debters है buy debtors लाज देंगे 1000 रुपे तो अब आपका जो CR side में वो आया वो आतीन अजार और ही आया 14,700 तो 14,700 में से 3000 माइनस करोगी तो 11,700 आएगा loss on evaluation जो कि आप देख सकते हो 11,700 अब आप मेरी बात सुनो admission of a partner में आपको बस इतना ही करना है उसके आगे नहीं करना clear है याने कि इतने question करने है उसके आगे कोई question लगाने की need नहीं है आपको आपका बहुत ही best तरीके उसके हो चुका है अब मेरी बात समझो जो बच्चे नई book से कर रहे हैं और उनमें मेरी वीडियो find out नहीं हो पारी चाहे वो fundamental of partnership की हो चाहे वो NPO की हो या वो admission of partner की हो या वो retirement की हो या वो dissolution की हो तो वो मैंने description में link attach कर दिया है सभी आपको वीडियोज वहां मिल जाएंगी easily और अगर आपकी book पुरानी है तो पुरानी book के हिसाब सभी मैंने description में attach कर दिया है सारे chapters तो आपको जो भी chapters देखना हो description में attach है एक चीज़ देखना है जैसे कि आपको मालूम है कि accounts मेरा तो चाल हुआ है class 12 के लिए please उसको सभी लोग जरूर देखना सबसे पहले मैं उसी का link description में डाल दिया है पूरी देखना जाद से आदे शेयर करना thank you